बहुत लंबे अरसे के बाद pawan singh ने अपनी जुबान खोली थी। कह रहे थे कि बार बार लोग ऐसा कह रहे हैं तो जो कहना है वो कहने दीजिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया, मैं हूं शशि प्रिया। pawan singh के फैंस का इन तमाम मुद्दों पर क्या कहना है ये भी हम आपको बताएंगे अपनी एक रिपोर्ट के जरिए। दरअसल pawan singh ने बहुत दिनों के बाद कुछ बातें कही थी। बहुत दिनों से वो चुप थे, वो कुछ नहीं कह रहे थे। जितने भी उनके ऊपर आरोप लगे, आरोप प्रत्यारोपों का दौर चला, इस बीच pawan singh की तरफ से एक भी बयान सामने नहीं आया। लेकिन जब एयरपोर्ट पर उनसे कुछ मीडियाकर्मी मिले तो उस दरमियान उन्होंने बस इतना कहा कि जिसे जो कहना है कहने दो। इस पर तमाम दर्शकों ने बहुत सारी प्रतिक्रिया दी है। क्या कुछ कहा है उनके फैंस ने, देखिए ये रिपोर्ट।
pawan singh और अक्षरा के मामले में हर बार नया मोड़ आ रहा है और इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। pawan singh और अक्षरा मामले में जिस तरीके से हमने फैंस से उनकी राय मांगी थी तो बहुत सारे फैंस ने अपने राय भेजे हैं हमें, जो हम आप तमाम दर्शकों के समक्ष अभी रखने वाले हैं। दरअसल pawan singh और अक्षरा को लेकर ये कहा जा रहा था कि दोनों में जो मतभेद चल रहा है उसके जिम्मेवार pawan singh ही हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं मानते। pawan singh और akshara singh का जो मामला है उसे नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया निष्पक्षता के साथ पेश करना जानता है। ना तो किसी के ऊपर हम आरोप लगा रहे, ना हम किसी के ऊपर प्रत्यारोप लगा रहे, क्योंकि हमारा ये जरा भी मोटिव नहीं है कि किसी का हम खराब करें। फैंस लगातार pawan singh और akshara singh पर अपने अपने जो टिप्स हैं, जो सुझाव हैं और जो कमेंट्स हैं वो हमें दे रहे हैं और वही हमने मांग की थी कि आखिर क्या है मामला। हम भी चाहते हैं कि सब कुछ अच्छा हो जाए फिर से, क्योंकि जब सब कुछ अच्छा चलता है तो बड़ा अच्छा लगता है। कहते हैं कि जब जीवन में हर चीज़ खुशियों से भरा होता है तो बड़ा अच्छा लगता है। तो फिर पवन और अक्षरा जब खुशी-खुशी रहते थे तो वो जोड़ी कितनी खूबसूरत लगती थी। जब पर्दे पर ये जोड़ी आती थी तो धमाल मचा देती थी और दर्शक सिनेमाघरों में जुड़े रहते थे। तो फिर आखिर ऐसा क्या है जो नेक्स्ट नाइन भोजपुरी अलग तरीके से पेश करेगा? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा हमारा मोटिव नहीं है। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया pawan singh के दर्शकों से उनकी राय मांग चुका था और यही राय आप लोगों ने दी है। क्या कुछ आपने कहा है ये हमने आपके समक्ष रखने की कोशिश की है। तो कई दोस्तों की राय आए हैं जिसमें रंजीत सिंह का कहना है कि जिसमें पावर है वही स्टार हैं, ये pawan singh के दोस्त हैं। तो कुछ अक्षरा के भी दोस्त हैं जिन्होंने कई बातें कही हैं। इंजीनियर मनोज कुमार सिंह का कहना है कि ओनली पावर स्टार, सचमुच में पावर स्टार है pawan singh. आखिर किसको नजर लगे, क्यों इस तरीके की अफवाह उठ रही है? ये हम भी नहीं चाहते कि इस तरीके से अफवाहों का बाजार गर्म हो। बबलू कुमार कहते हैं pawan singh सुपर हीरो हैं, सच में सुपर हीरो हैं pawan singh. और अलग अलग लोगों की अलग अलग राय है और जो बातें सामने आएंगी उसे हम अपने माध्यम से जरूर आप लोगों तक पहुंचाएंगे। अजय जान कहते हैं कि सिंदूर किसका है अक्षरा जी, तो लगातार ये इस तरीके के सवाल उठ रहे हैं। सिंदूर वाली फोटो एक बार वायरल हुई थी और उस पर ये बात उठी है। तो आगे अगर हम फैंस की बात करें तो सब pawan singh को कह रहे हैं कि आज भी सुपर हीरो हैं और सुपर ही रहेंगे। राहुल कुमार का ये कमेंट हमारे पास आया है और उन्होंने कहा है कि वो सुपर हीरो हैं और वो सुपर ही रहेंगे। ये हमारी भी दुआ है। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया भी चाहता है कि पावर मैन का पावर कभी भी कम ना हो। सत्यजीत सिंह जो पवन जी के बहुत बड़े फ़ैन हैं, वो कहते हैं कि पवन जी का कुछ भी नहीं होगा। और इसके अलावा राडी पांडे कहते हैं कि पवन भैया के साथ हम सब हैं। और इसी तरीके से तमाम दोस्तों ने अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं। तो इसमें कुछ लोग अक्षरा के भी हैं जो कहते हैं कि pawan singh को ऐसा नहीं करना चाहिए, और कुछ लोग pawan singh को लेकर भी कई तरीके की बातें करते हैं। तो कुछ लोग कहते हैं कि पवन is great, पवन भैया सही बोल रहे हैं। तो इस तरीके से तमाम बातें सामने आई है। नरेश कुमार हैं जो pawan singh को कह रहे हैं कि pawan singh को करनी का सज़ा मिलनी चाहिए। और विशाल आर्या कहते हैं Pawan Singh is bad man. Rajneesh Raghav कहते हैं pawan singh सही हैं। तो अक्षरा और फैंस, अक्षरा के फैंस और pawan singh के फैंस दोनों ने अपनी अपनी राय रखी है, क्योंकि हमने राय मांगी थी। सिंह महेश बिहारी का भी कहना है कि pawan singh सही हैं। सुरेंद्र कुमार कहते हैं कि pawan singh घटिया आदमी है, ये पूरा भोजपुरिया समाज जानता है। हमने बस राय मांगी थी, हमने ना पवन की बुराई की ना हमने अक्षरा की बुराई की। हम तो बस दोनों के बीच चल रहे इस घटनाक्रम को दिखा रहे हैं लोगों के बीच और बता रहे हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है और इस तरीके की घटनाएं अभी चल रही हैं। जितनी भी घटनाएं हैं वो हम नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया पर दिखाते हैं, चाहे वो राजनीतिक हो या फिर मनोरंजन जगत की खबरें हो या फिर अन्य क्षेत्र की खबरें। अगर हमने पवन और अक्षरा की ये खबर बनाई है तो इस खबर के पीछे बस यही है कि दोनों के बीच जो मनमुटाव चल रहा है वो ख़त्म हो जाए और ये सिलसिला ख़त्म होकर एक नए सिरे से ये लोग ज़िंदगी की शुरुआत करें और फिर से वही पल लौट आए, वो खूबसूरत हंसों का जोड़ा एक बार फिर से दिखे। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया के लिए शशि प्रिया सिंह की रिपोर्ट।
तो pawan singh ने आखिरकार अपनी चुप्पी तोड़ी और इस पर फैंस ने भी बहुत सारी बातें कही हैं। किसी ने उन्हें ढाढ़स बंधाया है, किसी ने कहा कि इस तरीके की बातें नहीं होनी चाहिए, तो किसी ने उन्हें सलाह दी है कि pawan singh अगर कुछ गलत हुआ है तो उसे मिल बैठकर सुलझा लो। तो क्या वाकई में दोनों को मिल बैठकर सुलझा लेना चाहिए और इस कंट्रोवर्सी को ख़त्म करना चाहिए? सच क्या है, झूठ क्या है, इस पर से पर्दा हटाकर इन तमाम चीज़ों को अब रफा दफा करना चाहिए। सच और झूठ का पता लगाना तो पुलिस का काम है, लेकिन मामले को सुलझाना ज़रूर आपस में एक दूसरे का साथ देकर हो सकता है। तो हमें दीजिए इजाज़त, लेकिन अपने कमेंट्स जरूर दीजिए। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार, जैसे हमने इस कार्यक्रम में आप तमाम दर्शकों की कमेंट्स को शामिल किया है, वैसे ही अगले कार्यक्रम में हम फिर से आप तमाम दर्शकों की राय ज़रूर शामिल करेंगे। नमस्कार।